आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ, कोई भी पुरानी basket आपके पास पड़ी है या टूटी फूटी basket है तो आप उसे फेंकिए मत, आप उसका इस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं और अपने घर के लिए, बाथरूम के लिए एक बहुत ही सुंदर और बहुत ही यूजफुल चीज़ तैयार कर सकते हैं। तो इस वीडियो में आपको दो चीज़ें बनाकर दिखा रही हूँ, एक ही टूटी हुई basket से। तो ये basket है मेरे पास और इसको हम कट कर लेते हैं इस तरह से। ये देखिए, इसका जो गोल वाला हिस्सा है हम इस तरह से कट करके निकाल देंगे और इसका जो रिंग है उसका इस्तेमाल करना है हमें। ये देखिए, ये पतला होता है, ये आसानी से सीजर से कट जाता है। सीजर से काटने में दिक्कत हो तो आप चाकू गर्म करके उससे भी कट कर सकते हैं। ये basket है, इसका यूज मैं बाद में दिखाऊंगी, पहले हम देख लेते हैं रिंग का इस्तेमाल कैसे करना है। तो ये जो इसका आगे का भाग है, पहले हम इसे कवर कर लेते हैं इस तरह से। तो पहले हम रिबन इस तरह से लगा रहे हैं इसके ऊपर। तो एक छोटा पीस अलग से ले लिया है मैंने रिबन का और पहले हम इस तरह से कवर कर लेते हैं इसको, जिससे इसका जो आगे का उभरा हुआ पार्ट अच्छी तरह से कवर हो जाए। तो आपके पास कोई रिबन पड़ा है, आप रिबन ले सकते हैं, या फिर आपके पास कोई लेस पड़ी है तो लेस का इस्तेमाल करके भी आप इसे कवर कर सकते हैं इस तरह से। ये देखिए, आगे का पार्ट हमारा अच्छे से कवर हो गया है। इसे कट करते हैं और चिपका देते हैं। ये देखिए, ये सामने तैयार कर लिया है। और इसके बाद हम जाते हैं हैंडल की तरफ और हैंडल पर भी लगाते हैं ग्लू। सेम रिबन लेते हैं और इस तरह से चिपका लेते हैं और इस तरह से लपेटते हैं। बीच में हमने थोड़ी सी स्पेस छोड़ी है, यहाँ पर हम एक होल तैयार करेंगे। आप चाहें तो होल पहले से बना सकते हैं, कोई चाकू या कील गर्म करके आप यहाँ पर होल तैयार कर सकते हैं, जिसकी मदद से हम इसे हैंग कर सकते हैं किसी भी कील के ऊपर। और इस तरह से लपेटते हुए बीच बीच में ग्लू लगा रही हूँ, जिससे ये लूज होने पर खुलेगा नहीं। और देखिए, यहाँ पर आपने कुछ इस तरह से चिपकाना है इसको, जिससे कि इसका पूरा हिस्सा कवर हो जाए। यहाँ पर आपको ग्लू लगाने की ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी। तो ये देखिए, हम यहाँ तक पहुँच गए हैं और अब हम इस हिस्से को स्किप कर देंगे और रिबन को हमने यहाँ से लपेटना है। इसका आधा हिस्सा रह गया है, उसे भी हम इसी तरह से कवर करेंगे। टाइट लपेटना है रिबन को। और ये देखिए, इसे लपेटने के बाद, रिबन से कवर होने के बाद ये पता नहीं चल रहा है कि किस चीज़ का रिंग है।
साइड में हमने ग्लू लगाया है और साइड में ले जाते हुए इसे कट करके पूरा हम अच्छे से ड्रैप करेंगे रिंग के ऊपर। ये देखिए एक्स्ट्रा है, इसे कट कर दिया है और ये देखिए हमारा पीस बनने के बाद कैसा लग रहा है। ये हमने एक टॉवल होल्डर तैयार किया है, कील के ऊपर आप इसे लगा सकते हैं। ऊपर मैंने होल बना लिया था, जैसा कि मैंने आपको बताया था। कोई भी कील गर्म करके आप इसमें होल तैयार कर सकते हैं और हैंडल वाले हिस्से से हम इसे कील के ऊपर लगा सकते हैं और आप इसे बाथरूम में यूज कीजिए या किचन में और इस तरह से आप इसके ऊपर टॉवल हैंग कर सकते हैं। ये था हमारा पहला तरीका। अब हमारे पास basket का जो दूसरा हिस्सा बचा था उसमें से हमने कटे हुए पार्ट को अलग करना है। बिल्कुल सेंटर से हमने एक लाइन बनानी है जिससे कि ये टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड हो जाएगा और इसके बाद हम इसे कट करेंगे। ये देखिए लाइन तैयार कर ली है और इसके ऊपर ऊपर हमने कटिंग करनी है। कट लगा दिया है तो इसका जो वेस्ट पार्ट है उसे हम हटा देंगे और इसका एक दूसरा पार्ट हमारे पास निकल कर आएगा, इसका इस्तेमाल कर सकते हैं हम। ये देखिए यहाँ पर लगा रहे हैं ग्लू और इसके ऊपर हम एक लेस लगाएंगे। तो इस तरह से हमारा एक ऑर्गेनाइज़र बन जाएगा। इस तरह से हमने लेस लगा दी है इसके किनारे पर। और इसके बाद हमने एक कार्डबोर्ड लिया है। कार्डबोर्ड के ऊपर हम इसे इस तरह से चिपकाएंगे। तो जो कटिंग किया वाला पार्ट था उसके ऊपर हमने इस तरह से ग्लू लगा लिया है। एक बार में ही आपने ग्लू लगाना है और इस तरह से हमने कार्डबोर्ड के ऊपर इसे चिपकाना है। ये देखिए थोड़ी देर प्रेस करके रखें और कार्डबोर्ड का जो एक्स्ट्रा पार्ट है साइडों से पहले अलग कर लेते हैं। इतना हिस्सा इसमें साइडों में एक्स्ट्रा है तो इसे कट कर लेते हैं और इसके बाद हम इसे नीचे से भी ट्रिम कर लेंगे basket के अकॉर्डिंग। ये देखिए basket के साथ साथ हम इसे कट कर लेंगे, अच्छे से चिपक गया है। इसके बाद कार्डबोर्ड के हिस्से को हमने पीछे की तरफ मोड़ दिया है। ये थोड़ा सा बड़ा लिया था हमने इसीलिए, और इसे पीछे की तरफ मोड़ दिया है। इसमें हम रस्सी लगाएंगे तो मेरे पास एक रस्सी है, इस तरह से निकालते हुए आप इसमें नॉट लगा, बिल्कुल इसके बराबर रखते हुए इसमें नॉट लगानी है, ज़्यादा लूज नहीं रखना इसको। ये देखिए कट कर देते हैं इसको और जो नॉट है उसे हम घुमा करके अंदर की तरफ कर देते हैं, पीछे की तरफ चिपका देंगे इसको।
और इस तरह से हम इसे होल्ड कर पाएंगे इस रस्सी की मदद से। तो ये देखिए पीछे हम ग्लू लगा करके इसे चिपका देंगे। ये चिपका दिया है हमने ग्लू लगा करके, जिससे ये मजबूती के साथ चिपक गया है और रस्सी हमने बहुत अच्छे से चिपका दी है इसमें। और अब हम किसी भी कील के ऊपर, वॉल के ऊपर इसे लगा सकते हैं रस्सी की हेल्प से और ये हमारा ऑर्गेनाइजर बनकर तैयार हो गया है। इस तरह से लगाया जा सकता है इसको। आप इसमें ज़रूरत की चीज़ें रख सकते हैं, छोटी मोटी चीज़ें काफ़ी पड़ी रहती हैं घर में। मैंने यहाँ पर क्लचर्स रखे हैं। इस तरह की कोई भी चीज़ें आपके घर में छोटी मोटी पड़ी रहती हैं तो आप उनको रख सकते हैं इस ऑर्गेनाइजर में। तथा आज का वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, कमेंट करें। Thanks for watching.